नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक मेरे साथ। एक सुंदर सी हथेली मेरे सामने है। आप पुरुष जातक हैं, मेल हथेली है और देखिएगा ठीक एक साल के बाद से आपके व्यापार के बहुत सुंदर योग बन रहे हैं, बिजनेस के योग बन रहे हैं, जिसे हम कहते हैं राजयोग। और बिजनेस के योग ही क्यों कह रहा हूं मैं, इसमें बहुत सारी चीजें हैं जिसके कारण मैं कह रहा हूं कि व्यापार के क्षेत्र में अगर आप काम करते हैं तो एक शीर्ष स्थान को प्राप्त करेंगे, एक हाई स्थिति को प्राप्त करेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका मरकरी है, जो व्यापार के लिए जाना जाता है, बिजनेस के लिए जाना जाता है, ये बहुत शानदार स्थिति में है। और इसमें जो खड़ी रेखाएं हैं इस प्रकार से, ये भी शानदार स्थिति में है। आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसके दम पे आप अपने जीवन काल में एक सफल व्यापारी बनेंगे, एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने वाले हैं। और कहीं ना कहीं जो ओल्ड एज है आपकी, उसमें भी अपने हाथ का पैसा आपके पास रहेगा। दूसरी बात है, ये बुध का पर्वत आपका बहुत शानदार स्थिति में है। एक से डेढ़ साल के बाद ऐसी स्थिति आ रही है कि जिस भी काम में आप हाथ डालेंगे उसमें ज़्यादातर पूरी सफलता अर्जित करेंगे और हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। निश्चित योग रूप से योजना बनाकर काम करेंगे और ऐसा विशेष गुण आपके पास रहने वाला है। आप सेल्स और मार्केटिंग के क्षेत्र में भी बड़ी उत्कृष्टता हासिल करेंगे, मानी मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में भी माहिर होंगे। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगे और व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता आप प्राप्त करेंगे। ये आपका मरकरी का माउंट यहाँ पे बता रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं, इसकी उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस तरफ। निश्चित रूप से धन कमाने की ललक जबरदस्त आपके अंदर बनी हुई है और हमेशा रहेगी।
इसको देखें तो आपके पहले पौरवे तक निश्चित रूप से पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। हल्की कमी है, इसको नाखून बढ़ा के थोड़ा पूरा करें। ये आपकी लगातार कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ाती हुई दिखाई दे रही है। अगर व्यापार करते हैं तो बहुत अच्छे व्यापारी बनेंगे। जीवन में उच्च वर्ग का व्यक्तित्व आपका रहेगा और श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होंगे। अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण है ये अच्छी स्थिति में आपके अंदर आ रहा है। यहाँ पे देखेंगे कि एक व्यापारी की तरह सूर्य की कुछ नेचुरल गुण भी आपके अंदर आ रहे हैं। सूर्य की उंगली शनि की उंगली की तरफ झुक रही है, मिडिल फिंगर की तरफ इसका झुकाव है। तो एक यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में बहुत ज़्यादा विस्तार हो जाए, इसकी इच्छा बहुत ज़्यादा आपके अंदर है। और एक व्यापारी की तरह अगर आप देखें, ये जो उंगली है आपकी उससे बड़ी दिखाई दे रही है रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता है, चीज़ों में जोखिम उठाने की क्षमता है और हमेशा बनी रहेगी। उसमें कहीं कोई नुकसान हो जाए, देखेगा जो व्यक्ति रिस्क लेता है ना, जोखिम उठाता है, जरूरी नहीं हमेशा फायदा में रहे, वो नुकसान भी खाता है और बहुत बड़ा नुकसान उसको मिलता है। लेकिन अगर ये उंगली इस प्रकार से बड़ी हो इस उंगली से और इससे छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति कितना भी नुकसान खा जाए, रिस्क लेने में कोई बहुत बड़ा नुकसान भी हो जाए तो भी हिम्मती स्वभाव वाला होता है। गिरकर पुनः उठने की क्षमता होती है ऐसे लोगों के अंदर, और ये आपके अंदर है। तीसरा जो गुण दिखाई दे रहा है व्यापार के और जीवन के लिए बहुत अच्छा गुण है वो, वो है आपकी मिडिल की फिंगर। ये एक सही अनुपात में खड़ी है। इसका मतलब है कर्म में विश्वास रखते हैं आप, अपनी मेहनत पर जो है विश्वास करते हैं। और देखिए, जो इंसान अपनी मेहनत पे विश्वास रखता है ना, और विशेषकर सही दिशा की तरफ मेहनत करता है और उस पे बहुत ज़्यादा विश्वास रखता है, पॉजिटिव स्थिति में रहता है, तो वो व्यक्ति अपने जीवन को पूरी तरह से निखार लेता है। और ये उंगली सीधी खड़ी है तो कायरता नहीं दिखाई दे रही है। दूसरी बात है कि कहीं ना कहीं आपकी जो मानसिक क्षमता है वो भी बहुत बढ़िया है। और यहाँ पे बृहस्पति की उंगली झुक रही इस तरफ, तो आपकी आध्यात्मिक क्षमता भी जबरदस्त है। स्वाभिमानी होंगे, विवेकी बहुत अच्छे रहेंगे और एक व्यापारी की तरह जो जिसके साथ कई लोग जुड़े होते हैं, जो कई घरों का चोला जलाने में सक्षम होता है, ऐसे व्यक्ति के अंदर एक गुण होता है दूसरों की मदद करना, और ये आपके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में है। अच्छी क्वालिटी है आपकी, दूसरों की मदद करने वाला गुण आपके अंदर है और एक अच्छी नॉलेज भी आपके अंदर है और भाग्य आपका पूरा साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है। ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखेंगे, एक और खासियत इस हथेली की दिखाई दे रही है जो बहुत बढ़िया है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी इस उंगली की तरफ, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं धार्मिक भावनाएं भी हैं, ईश्वर में भी विश्वास रखते हैं आप, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी है। और एक बहुत अच्छी चीज है कि जो क्रूरता है, जो निष्ठुरता है, जो खड़ूसपन है, आपको कभी भी नहीं छू पाएगा। ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। मिलनसार व्यक्तित्व भी है, चुटकी बजाते ही दोस्त बनाने वाला व्यक्तित्व भी आपका दिखाई दे रहा है। अब एक चीज देखिएगा कि ठीक एक साल के बाद क्यों व्यापार के, बिजनेस के अच्छे योग बन रहे हैं, उससे पहले बहुत ज़्यादा योग नहीं है, लेकिन एक साल के बाद बन रहे हैं। क्यों बन रहे हैं, उनकी कुछ स्थितियां देखिएगा। एक तो ये आपका अगर सूर्य पर्वत हम देखें तो यहाँ पे एक शानदार लकीर आपको दिखाई देगी। इसका मतलब है कि व्यक्ति को अपने क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में वो काम करना चाहता है, जो उसके मन के अंदर इच्छाएं उभर रही है, उन क्षेत्र में यश पाएगा। अपने कार्यों में व्यक्ति जो है यश की प्राप्ति करेगा और कहीं ना कहीं जो है अपनी पहचान बनाएगा। दूसरी बात देखेंगे तो यहाँ से एक रेखा आ रही है, यहाँ से एक रेखा आ रही है, यहाँ से एक रेखा आ रही है, और यहाँ पे देखिएगा आप, एक त्रिभुज, दो त्रिभुज और एक चतुष्कोण। ये चतुष्कोण स्पष्ट बता रहा है कि आने वाले समय में आप व्यापार ही करेंगे। ये व्यापार का चतुष्कोण है। ये त्रिकोण बता रहा है आपको वाहन का बहुत अच्छा सुख मिलेगा आने वाले समय में। ये त्रिकोण बता रहा है कि निश्चित तौर पे आपको एक बड़ी गाड़ी और बड़े घर का सुख मिलेगा। साथ साथ में कहीं ना कहीं आपको व्यापार की नॉलेज बहुत अच्छे रूप में आ रही है। कला के पारखी होंगे, सिद्धहस्त हो जाएंगे। और सूर्य पर्वत पर ये निशान का होना धनी होने की निशानी है।
संभव है, असंभव नहीं है। धनाढ्य व्यक्तियों की सूची में आप अपना स्थान बनाएँगे। चाहे आप पैतृक रूप से कितने भी निर्धन हैं, आर्थिक संपन्न नहीं भी हैं, तो भी अपनी काबिलियत के बल पर अच्छा खासा धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को आप प्राप्त करेंगे, ये स्पष्ट तौर पे बता रहा है। लेकिन एक कमी भी है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, आपका सूर्य सही रूप से विकसित अवस्था में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं जिस प्रकार की आर्थिक स्थिति होनी चाहिए आपकी, पूरी तरह से उस प्रकार से नहीं है। जिस प्रकार सा करियर में और धन में स्टेबिलिटी होनी चाहिए थी, वो पूरी तरह से नहीं है। चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे धन का मामला हो, चाहे उत्साह का मामला हो, चाहे ऊर्जा का मामला हो, जिस प्रकार से होना चाहिए उस प्रकार से नहीं है। क्या करना है आपने? अपने कार्यों में विस्तार के लिए और अच्छे धन की प्राप्ति के लिए आपको सूर्य उपासना करनी है। सूर्य क्रिया नहीं, सूर्य उपासना। ये मैं लिख के दे दूँगा, जरूर करेगा, निश्चित ही लाभ होगा। सूर्य क्रिया भी मैं ऑडियो के माध्यम से दूँगा, अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छा, ये तो सोने में सुहागा है। लेकिन अगर नहीं कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आती है, तो सूर्य उपासना जरूर करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, हथेली में बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं। यहाँ पे अगर आप बृहस्पति पे देखते हैं तो एक खिड़की नुमा बन रही है। जब बृहस्पति पे खिड़की नुमा बनती है, विंडो बनती है, ये स्पष्ट बताती है कि एक से ज़्यादा व्यापार व्यक्त करने वाला है। केवल एक व्यापार में सिमट के नहीं रहेगा, मल्टीपल व्यापारी होगा ये व्यक्ति, निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। और अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज रखेगा कि उसकी टीचिंग तक दे सके। लेकिन बृहस्पति का पर्वत साधारण अवस्था में बैठा हुआ है इस समय, और आपके अंदर भी ये इस समय साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इनके नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी लगभग ठीक ठाक रहेगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व भी बना रहेगा। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया दूँगा, जरूर करेगा, बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। शनि की स्थिति अगर हम देखते हैं तो शनि की स्थिति बहुत अच्छी है, लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ ज़्यादा रह सकती हैं, इसका जरा ध्यान रखें।
यहाँ पे अगर हम देखें आपकी हृदय की रेखा सीधा बृहस्पति से मिलन कर रही है। ये वैसे भी बता रहा है कि चाहे आप अपने जीवन में व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में आने वाले समय में एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे। आपकी मस्तिष्क रेखा देखें बहुत अच्छी है। निश्चित ही आपका बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है। एक विवेकवान व्यक्ति हैं आप, अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए कोई ना कोई योजनाएँ बनाते रहते हैं और मस्तिष्क से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं। जीवन की रेखा अगर हम देखते हैं इस तरह से पूरी रूप में पीछे की ओर आ रही है। एक केयरफुल व्यक्तित्व तो आपका दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे अगर हम देखें इस प्रकार से जो है मछली का चिन्ह बन के और इस प्रकार से जो है बहुत सारे चिन्ह आपकी हथेली में बन रही है। जीवन काल में अगर इस क्षेत्र को हम देखते हैं तो छप्पनवें वर्ष के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी आप हासिल करेंगे। वहीं देखें तो जीवन काल में निश्चित रूप से अगर हम बात करें यहाँ पे तो कुछ ही समय बाद ढाई तीन समय साल के बाद अगर आप देखेंगे तो एक तो कैसी भी परिस्थिति रहे, धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व रहेगा, कल्पनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी और सोचने की क्षमता भी बहुत अच्छी रहेगी। दूसरी अगर हम बात करें तो विदेशों से भी धन के योग शानदार स्थिति में बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ अगर चतुष्कोण देखें या मछली का हम साइन देखें तो ये बता रहा है कि धार्मिक भावनाएँ भी आपके अंदर अच्छे रूप में बनी रहेंगी। ये इसकी ओर इशारा करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये चिन्ह आपकी यात्राओं को बता रहा है कि यात्राएँ बहुत अच्छी रहेंगी। मणिबंध की स्थिति अगर हम देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा रेखाओं का जाल है, कालापन है, तो अभी दो से ढाई वर्षों तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी और कहीं ना कहीं जीवन में हल्का संघर्ष भी बना रहेगा। दो रेखाएँ हैं, स्वयं के बलबूते पे कुछ करने वाला गुण आपके अंदर रहेगा। स्वयं की परिश्रम, स्वयं की मेहनत के बल पे आप श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेंगे। यहाँ बीच में ये यव का साइन है, देखिएगा बीच का समय खासकर जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष तक का जो समय है, इस समय में जीवन में आप बहुत बड़ी गलती कर सकते हैं और उसके कारण अपना सब कुछ बर्बाद कर सकते हैं। तो जल्दबाजी आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक साबित होगी और भावनाओं में किया गया कार्य आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। तो इन दो चीज़ों से आपको जीवन में बच के चलना है, बस ये ध्यान रखना है आपको।
यहाँ पे शुक्र का पर्वत अगर हम देखते हैं तो वर्टिकल लाइनें दिखाई दे रही है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे एक बार, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं। ये बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरी बात देखें, शुक्र बहुत अच्छी स्थिति में है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नया फैशन हो, नई प्रकार की चीज़ें हो, नई प्रकार की टेक्नोलॉजी हो, और एक लग्जरी और अल्ट्रा लग्जरी जीवन के प्रति ज़्यादा आकर्षण रहेगा और इसके लिए मेहनत भी करेंगे। एक समय आएगा जब शुक्र आपको चकाचौंध रखेगा, चमक देगा, यश और कीर्ति को बढ़ाएगा। अभी बृहस्पति के कमजोर होने से, शुक्र के पुष्ट ज़्यादा होने से ये थोड़ा मानसिक परेशानियों को भी दे सकता है। जो वास्तविक सुख है उनमें कमी कर सकता है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी ऐसा लग सकता है कि अभाव की स्थिति बनी हुई है। तो दिव्य सूर्य की दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करेगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें, दोनों बहुत अच्छा है, पुरुषार्थ बहुत अच्छा रहेगा, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। हमने बृहस्पति और यहाँ तक देख लिया है। थोड़ा सा चंद्रमा जो है आपका अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, इसके कारण कभी-कभी मन गड़बड़ रह सकता है, कभी-कभी मानसिक परेशानी ज़्यादा हावी हो सकती है, या हो सकता है ज़्यादा इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाए। कभी-कभी मन व्याकुल हो सकता है, भटक सकता है, या हम अगर कहें तो कार्यों में मन नहीं लग सकता है। और थोड़ा सा अपना डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखें, पेट का ध्यान रखें, ठीक है ना। पेट से संबंधित हल्की फुल्की परेशानियां जन्म ले सकती है और थोड़ी सी नींद आने में हल्की दिक्कतों का सामना आगे करना पड़ सकता है। तो जल का सेवन ज़्यादा करें, खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करें, तो ये समस्या काफ़ी हद तक नहीं होगी। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।